ओम नमस्षिवाई तो मित्रो कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कौन सा ऐसा काम है जिसे शनिवार को नहीं करना चाहिए जोतिश में शनी को न्याइदिश माना गया है ग्राही व्यक्ति को उनके करमों का फल्प दान करता है जिन लोगों के करम बूरे होते हैं उनके लिए शनी अशुब हो जाता है शनी के अशुब होने पर किसी भी काम में आसानी से सफलता नहीं मिलती इतना ही नहीं ऐसा होने पर घर परिवार में भी परिशानिया बढ़ जाती है शनिवार का कारक शनी है और इस दिन विशेश रूप से कुछ कामों को करने से बचना चाहिए अगर आप इस दिन ये काम करते हैं तो शनी अशूप हो सकता है और दूस परिणाम आपको जिलने पड़ सकते हैं कभी भी शनिवार के दिन घर में लोहा या लोहे से बनी चीज नहीं लेकर आना चाहिए ऐसा करने से शनी देव नाराज हो सकते हैं इस दिन लोहे से बनी चीजों को दान करना शूप माना गया है यदि आपके पास लोहे की बनी कुछ उपयोगी वस्तुएं हैं तो उन्हें गरीबों में दान दे दें गरीबों का अपमान करना तो वैसे ही गलत है लेकिन विशेश रूप से शनिवार के दिन ऐसा कताई न करें दरसल गरीबों का प्रतिनिदित्व शनिदेव करते हैं और ऐसे में यदि आप उनको परिशान करेंगे तो शनि आपके जीवन में परिशानियां बढ़ा सकते हैं यदि आपको लग रहा है कि शनिदेव आपसे नाराज है और आप पर शंकटों का पहार तूट पड़ा है तो शनिदेव को मनाने के लिए शनिवार के दिन तेल का दान करें लेकिन ध्यान रहे कि इस दिन तेल को घर में नहीं लाना है अर्था दान करना तो शूब है लेकिन इस दिन कहीं और से या मार्केट से तेल खरित कर लाना अशूब है शनिवार के दिन किसी बहारी व्यक्ति से जूते चपल गलती से भी उपहार के रूप में स्विकार ना करें इसके विपरित शनिवार को जूते चपल का दान गरीबों को करने से शनी के दोश दूर हो सकते हैं यदि आपके पास पुराने जूते चपल हैं तो उसे शनिवार के दिन गरीबों को दान कर दें संभव हो तो नए खरिद कर भी दान कर सकते हैं शनिदेव को खुश करना चाहते हैं तो शनिवार के दिन पीपल के पेड़ की पुजा करें जब पुजा हो जाये तो उसके बाद पेड़ की साथ परिक्रमा यानि चक्कर लगाएं शनि के प्रकोप से बचने का यही एक असरदार तरीका है शनि के प्रकोप को दूर करने के लिए और शनिदेव को खुश करने के लिए आप शनिवार के दिन काले तिल का दान करना बेहत शुप माना जाता है हो सके तो किसी गरीब को दान करें शनी के प्रकोप को दूर करने के लिए आप शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में शर्षों के तेल का दिपक जला सकते हैं इस दिन ऐसा करने से शनी देव खूश हो जाते हैं और शनी के प्रकोप से आपको जल्द मुक्ती मिल जाती है